Hello everyone, welcome to AggarwalEduClasses. आज हम पढ़ेंगे science class six chapter number first, food where does it come from. सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि हम फूड को क्यों खाते हैं। हम फूड इसलिए खाते हैं ताकि क्या हो, हमारी बॉडी ग्रोथ करे एंड हमें क्या मिले, एनर्जी मिले। हमें एनर्जी क्यों चाहिए? हमें एनर्जी इसलिए चाहिए ताकि हम क्या कर सकें, किसी भी काम को कर सकें। चलिए स्टार्ट करते हैं। What did you eat at home today? आज आपने अपने घर पर क्या खाया? Find out what your friends ate today. और आज आपके फ्रेंड ने क्या खाया? Did you eat the same kind of food yesterday and today? क्या आपने आज और कल में सेम टाइप का फूड खाया था? We all eat different kinds of food at different times, isn't it? क्या हम अलग-अलग समय पे अलग-अलग प्रकार का फूड नहीं खाते हैं? क्या ऐसा नहीं है? तो हम क्या करते हैं, अलग-अलग समय पे अलग-अलग टाइप का फूड खाते हैं। सपोज हम दिन में कुछ और खाएँगे, रात में कुछ और खाते हैं। Food variety. Activity first, ask your friend in the school about the items they will be eaten during a day. अपने फ्रेंड से पूछिए कि वह एक दिन में क्या-क्या चीजें खाता है। See if you can also get this information from friends staying in different states of India. अगर आपका कोई ऐसा फ्रेंड है जो क्या है आपका इंडिया के किसी और स्टेट में रहता है, तो उससे भी पता करिए कि उस पूरे दिन में क्या क्या फूड खाता है। List all the items in your notebook, और इसको क्या करिए, लिस्ट बनाइए और अपनी बुक में नोट करिए। एज गिवन टेबल 1.1, जैसे आपको टेबल दिया 1.1, इसके according for as many friends as possible, जितने फ्रेंड्स हो सके उतने फ्रेंड्स से पूछिए। What do we eat, name of the students friend, आपने यहाँ पे अपने फ्रेंड का नेम लिखना है। Food items eaten in a day, और जो वो दिन में खाता है उसका आपने यहाँ पे डिश का नाम लिखना है। डिफरेंट फूड आइटम्स, आपको एक पिक्चर दी है यहाँ पर, यहाँ बताया है कि आपको डिफरेंट टाइप्स के फूड आइटम्स, जैसे कि आपको ये बना के दिया है, इसको बोलते हैं इडली, या आपको फिश दिया है, या आपको दाल या फिर कोई सूप दिया हुआ है। There seems to be so much variety in the food that we eat. अपने भोजन में हम अनेक प्रकार की चीजें खाते हैं। What are these food items made of, और ये आइटम्स जो है किस चीज से बने होते हैं। थिंक अबाउट राइस, राइस के बारे में सोचिए। राइस कौन सा राइस? पके हुए चावल। We take raw rice and boil in water. हम क्या करते हैं, पके हुए चावल बनाने के लिए हम क्या लेते हैं, एक कच्चा चावल लेते हैं और क्या लेते हैं, पानी को लेते हैं। जस्ट, जस्ट टू मटेरियल्स और ingredients are needed to prepare of this boiled rice. हमें बॉइल्ड राइस बनाने के लिए कितने इंग्रेडिएंट्स चाहिए बच्चों? इंग्रेडिएंट्स का मतलब होता है सामग्री या फिर मटेरियल। हमें बॉइल्ड राइस के लिए क्या चाहिए, एक तो कच्चा चावल चाहिए और एक क्या चाहिए, पानी चाहिए। On the other hand Some food items are made with many ingredients to prepare vegetable curry. और हमें कुछ चीज़ों को बनाने के लिए क्या चाहिए होते हैं? बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं। जैसे कि सपोज हम क्या बना रहे हैं, vegetable curry. We need different kinds of vegetable. हमें इसके लिए क्या चाहिए? अलग अलग प्रकार की सब्जियां चाहिए, सॉल्ट चाहिए, स्पाइसेस चाहिए, oil and so on. Spices का मतलब आपको मसाले चाहिए। अब हम पढ़ते हैं activity two. Activity two, choose some items you listed in table 1.1। जो आपने 1.1 में डिशेस लिखी थी अपने फ्रेंड से पूछ के, उनमें से कुछ चीजों को, डिशेस को सिलेक्ट कीजिए and try to find out what ingredients are use to prepare these. और पता करिए कि उन डिश को बनाने के लिए किस किस इंग्रेडिएंट्स की आवश्यकता होती है। By discussing with your friends and elder at home, आप पता कर सकते हैं अपने फ्रेंड से या फिर अपने घर पे जो बड़े हैं उनसे पूछ सकते हैं। List them in table 1.4, 1.2। आप इसको क्या कीजिए, अपने टेबल 1.2 में इसको लिखिए। Some example are given here, आपको कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं। Add some more items to this list, और कुछ आइटम्स को आप ऐड करिए। जैसे आपको दिया हुआ है यहाँ पे एग्जाम्पल रोटी एंड चपाती, इसके लिए कितने इंग्रेडिएंट्स चाहिए? 2 चाहिए, एक तो आपको आटा चाहिए और क्या चाहिए, वाटर चाहिए। जैसे दिया आपको दाल, दाल के लिए क्या चाहिए आपको, पल्से, पल्से मतलब आपको कच्ची दाल चाहिए, वाटर चाहिए, सॉल्ट चाहिए, ऑयल या फिर घी चाहिए, और क्या चाहिए आपको, स्पाइसेस चाहिए। What do we find, हमने क्या देखा, do we find some ingredients common for different food items. क्या कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो क्या होते हैं आपकी अलग अलग डिशेज में क्या होते हैं, कॉमन होते हैं। डिस्कस इन क्लास, इनको आपने क्या करना है, क्लास में डिस्कस करना है। तो कौन से इंग्रेडिएंट्स कॉमन होते हैं आपके डिशेज में, जैसे कि सपोज हम वो सारी डिशेज बनाते हैं तो क्या होता है, इसमें स्पाइसेस डलते हैं और सॉल्ट डलता है। तो ये क्या आपका कॉमन इंग्रेडिएंट्स जो क्या डलते हैं मोस्टली सभी डिशेज में डलते हैं। So where do these ingredients come from, तो ये इंग्रेडिएंट्स आते कहाँ से हैं। Food materials and sources, food materials और उनके सोर्सेज की आपको कहाँ से प्राप्त होते हैं। It may be easy for us to guess the sources of some of the ingredients that we listed in table 1.2, fruits and vegetables for instance. हमारे लिए आसान होगा जो हमने टेबल बनाई है 1.2 में, वहां से कुछ इंग्रेडिएंट्स को पता लगाना कि हमें कहाँ से प्राप्त होते हैं। जैसे कि आपको फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स कहाँ से मिलता है, ये आपको मिलता है प्लांट से। Where do we they come from, plants of course. कहाँ से मिलता है हमें, प्लांट से। What are the sources of rice और वीट, वीट और राइस हमें कहाँ से मिलता है। You may have seen paddy और wheat fields with row and row of plant. आपने देखा होगा, अ, पैडी और वीट फील्ड्स के फील्ड्स को, जहाँ पे क्या होता है, इनका खेत होता है। किसका, पैडी मतलब धान का और वीट मतलब गेहूं का। वहां पे क्या होता है, रो, रोज में क्या लगे होते हैं, प्लांट्स लगे होते हैं। रोज मतलब जैसे हम सुबह इस-, अ, स्कूल में क्या करते हैं, प्रेयर करते हैं, तो हम क्या करते हैं, रोज में खड़े होते हैं। उसी टाइप से क्या होता है, हमारे जो वीट और पैडी की फील्ड्स होती हैं वो भी क्या होती हैं, उनको प्लांट्स को रोज में लगाया जाता है। Which give us these grain, हमें क्या देते हैं, ये ग्रेन्स देते हैं। And then they are foods items like milk, eggs and meat which comes from animals. और हमें मिल्क कहाँ से मिलता है, एग्स और मीट किससे मिलता है हमको, ये एनिमल से मिलता है। फिगर वन पॉइंट में आपको दिया हुआ है, ये आपको दिया हुआ है सोर्स ऑफ प्लांट, जिससे क्या मिलता है आपको, इससे फ्रूट्स मिलते हैं और ये क्या मिलता है आपको, ग्रेन्स मिलते हैं। और सोर्स ऑफ एनिमल, जैसे एनिमल से हमें क्या मिलता है, मीट मिलता है और एग मिलता है। Activity third, let us take the food items listed earlier and try to find out where they come from, the ingredients and their sources. जो हमने अभी लिस्ट, पीछे लिस्ट तैयार की थी उसमें से आपने कुछ इंग्रेडिएंट्स का पता लगाना है कि आपको ये कहाँ से मिलते हैं और ये डिशेस किस इंग्रेडिएंट से बनती है। Some examples are shown in table 1.3। कुछ एग्जाम्पल्स आपको टेबल 1.3 में दिए हुए हैं। Fill in the blanks in the table 1.3, जो आपको खाली स्पेस दिया वहां पे आपने इनको भरना है। And add more examples to this list. Table 1.3, ingredients used to prepare food items and their sources. जैसे आपको फूड आइटम्स दिया है इडली, इसका इंग्रेडिएंट्स हमको उसमें क्या क्या चाहिए, राइस चाहिए होता है, उड़द दाल, सोल्ट एंड वाटर। हमें राइस किससे मिलता है, प्लांट से। उड़द दाल हमें कहाँ से मिलेगा, प्लांट से। सोल्ट मिलता है हमें समुद्र से। वाटर कहाँ से मिलता है हमको, वो मिलता है हमें धरती के नीचे से, यानी ग्राउंड, ग्राउंड वाटर। ठीक है, ये हमें हमारे पास कैसे पहुंचता है, ये बाय प्योरिफिकेशन करके हमारे घरों तक पहुंचाया जाता है। ऐसे लिखा है आपको चिकन करी, चिकन के लिए आपको चिकन चाहिए, ये किससे मिलता है आपको, एनिमल से। स्पाइसेस कहाँ से मिलेंगे हमको, स्पाइस मिलते हैं हमको प्लांट से। ऑयल, घी किससे मिलता है आपको, प्लांट से या फिर एनिमल से। वाटर वही आपका ग्राउंड वाटर। ऐसे आपको दिया हुआ है खीर, खीर के लिए मिल्क, मिल्क कहाँ से मिलता है आपको, एनिमल से। राइस, राइस मिलेगा आपको प्लांट से। शुगर, शुगर कहाँ से मिलेगा हमको, शुगर मिलता है हमको शुगर केन से। What do we conclude from activity third? हमने एक्टिविटी थर्ड से क्या कंक्लूड निकाला? Plants are the sources of food ingredients like grains, cereals, vegetables and fruits. जो प्लांट्स होते हैं वो क्या होते हैं, सोर्सेज होते हैं किस फूड्स के, आपके ग्रेन्स के। सेरल्स, सेरल्स में आपके क्या क्या होता है, सेरल्स में आपका आता है वीट आता है, मेज आता है और पैडी। वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स, और वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स हमको किससे मिलता है, प्लांट से। Animals provide us with milk. Animals हमें क्या प्रोवाइड करते हैं, milk, meat products and eggs. Cows, goats and buffaloes are some common animals which give us milk. जो हमें क्या देते हैं, मिल्क देते हैं। Milk and milk product like butter हो गया, cream, cheese and curd are used all over the world. ये क्या होता है आपके पूरे संसार में यूज किए जाते हैं। क्या क्या, दूध हो गया, क्रीम हो गया, पनीर हो गया और दही हो गई। Can you name some other animals which give us milk? क्या हम नाम बता सकते हैं कुछ अदर एनिमल्स का जो हमें क्या देते हैं, मिल्क देते हैं। Plant parts and animal product as food. इस टॉपिक में हमको पढ़ना है कि हम प्लांट्स के कौन से पार्ट को खाते हैं and animal products as food, और कौन से एनिमल प्रोडक्ट को एज अ फूड खाते हैं। Plants are one source of our food. Plants क्या होता है हमारे एक मुख्य स्रोत होता है किसका, फूड का। Which parts of a plant, हम प्लांट के कौन से पार्ट को खाते हैं। We eat many leafy vegetables, हम क्या कर, करते हैं, बहुत सारी पत्तेदार सब्जियों को खाते हैं। We eat fruits of some plants, हम कुछ प्लांट्स के फ्रूट्स खाते हैं जैसे कि मैंगो हो गया, एप्पल हो गया। समटाइम्स रूट्स का, और कई बार क्या खाते हैं, रूट्स खाते हैं, जैसे कि आपका कैरेट हो गया, रेडिश हो गया, स्वीट पोटैटो हो गया, सब क्या होती हैं आपकी रूट्स होती हैं। समटाइम्स स्टेम्स, और कई बार क्या खाते हैं हम, स्टेम्स खाते हैं, जैसे कि आपका पोटैटो हो गया और अनियन हो गया, सब क्या होते हैं आपके स्टेम्स होती हैं। एंड इवन फ्लावर्स, और कई बार क्या खाते हैं हम, फ्लावर्स खाती हैं, फ्लावर्स खाते हैं। Have you ever eaten pumpkin flowers dipped in rice paste and fried? क्या आपने कभी पंपकिन फ्लावर्स को राइस पेस्ट में डिप करके, यानी कि चावल के जो पेस्ट बनाकर उसको क्या करके पंपकिन फ्लावर्स को उसमें भिगोकर एंड फ्राई करके खाया है? पंपकिन फ्लावर्स का क्या होता है, पंपकिन फ्लावर्स, पंपकिन मतलब कि आपका सीताफल या फिर कद्दू, उसके फ्लावर्स को आपने क्या किया, डिप किया किसमें, राइस पेस्ट में, उसको फिर उसको क्या किया, फ्राइड किया। कभी आपने ऐसा खाया है? अगर नहीं खाया है तो ट्राई it, इसको घर पर ट्राई करें। Some plants have two or more edible parts. हमारे पास क्या होता है, कुछ प्लांट्स के एक से ज्यादा क्या होता है, एडिबल पार्ट होते हैं। एडिबल मतलब कि ईटेबल, जिनको क्या करते हैं हम, खाते हैं। Seeds of mustard plants give us oil. जो सीड्स होता है किसका, मस्टर्ड प्लांट का, मस्टर्ड प्लांट मतलब सरसों का प्लांट, गिव अस ऑयल, जो हमें क्या देता है, ऑयल देता है। And the leaves are used for vegetable, और क्या करते हैं उसकी पत्तियों का हम क्या करते हैं, वेजिटेबल बनाते हैं, जैसे कि हमने सुना ही होगा सरसों दा साग मक्की दी रोटी। Can you think of the different parts of a banana plant that are used as a food? क्या हम, क्या आप सोच सकते हैं कि बनाना पार्ट्स प्लांट होता है उसके हम क्या-क्या पार्ट्स को खाते होंगे? उसके खाते हैं हम क्या खाते हैं, एक तो फ्रूट खाते हैं और क्या खाते हैं, उसका फ्लावर्स को भी खाते हैं। Think of more example where two or more parts of a single plant are used as food. हमें क्या करना है, कुछ और एग्जाम्पल देना है जिनके क्या करते हैं, एक से ज्यादा या फिर सिंगल पार्ट को खाते हैं। Plant parts as a food. Food items with plant as a major source. जैसे कि नाम है यहाँ पे ब्रिंजल करी दिया हुआ है, इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स पड़ता है या फिर इसके सोर्सेज क्या क्या है। ब्रिंजल, ब्रिंजल क्या है आपका, इसे क्या बोलते हैं, बैंगन। ये क्या होता है हमारा, ये फ्रूट होता है। कौन सा पार्ट होता है प्लांट का, फ्रूट। चिली एज स्पाइस, जो चिली होती है यानी कि मिर्च।
ये क्या होती है? भी क्या होती है? मिर्च भी आपकी फ्रूट होती है। Oil from groundnut, mustard, soybean या एनी अदर प्लांट। ऑयल आपको किससे मिलता है? ऑयल मिलता है हमको सीड से। ऐसे आपने कुछ एग्जाम्पल्स लिखने हैं, उनके इंग्रेडिएंट्स के बारे में लिखना है और उनको बताना है कि ये आपको कौन से पार्ट से मिलते हैं प्लांट के। Do not try to taste unknown plants around you to see if they are edible. Some plants could be poisonous. हमें क्या करना है, किसी भी प्लांट्स को ऐसे टेस्ट नहीं करना है जिसको हम क्या करते हैं, नहीं जानते हैं कि ये प्लांट्स कौन सा है, क्योंकि क्या हो सकता है कोई भी प्लांट आपका पॉइजनस हो सकता है। Activity 4. From all the food items you have listed in table 1.3, choose those items whose ingredients are obtained from plants. Which part of a plant? Identify these and list the food items and plant parts and so on in 1.4.
जो हमने टेबल 1.3 में फूड आइटम्स को नोट किया था उनमें से ऐसे फूड आइटम्स को सेलेक्ट करना है जिनके इंग्रेडिएंट्स हमें प्लांट से मिलते हैं और बताना है कि ये प्लांट का कौन सा पार्ट हम खाते हैं और इनको टेबल 1.3 की तरह लिस्ट तैयार करनी है।
Activity 5. Take some dry seeds और मूंग और चना। हमें क्या करना है, कुछ ड्राई सीड्स लेने हैं किसके, मूंग के और चना के। Put a small quantity of a seed in a container filled with water and leaves this aside for a day. और हमें क्या करना है, इसकी कुछ क्वांटिटी को लेकर उसको एक कंटेनर या कोई भी ले सकते हैं, जैसे कि बाउल ले लिया, उसमें क्या करना है, उनको पानी में भिगोकर रख देना है कित-, कब, कितने दिन के लिए, एक डे के लिए। Next day drain the water completely. Next day क्या करना है, उसके वाटर को पूरी तरीके से हमें गिरा देना है। And leave the seeds in the vessels, और वेजल्स और जो सीड्स को क्या करना है आपको वेजल्स में छोड़ देना है, यानी कि बाउल में ही छोड़ देना है। Wrap them with a piece of wet cloth and set aside. फिर क्या करना है हमें, उसको एक गीले कपड़े में लपेट कर रख देना है, किसको, चना या मूंग सीड्स को, द फॉलोइंग डे और एक दिन के लिए। Do you observe any change in the seeds? क्या हमने कुछ ऑब्जर्व देखा है इन सीड्स में? A small white structure may have grown out of the seeds. हम क्या देखेंगे, हमें उस सीड्स पे एक व्हाइट स्ट्रक्चर दिखाई देगा सीड्स के बाहर। इसको बोलते हैं हम स्प्राउटेड, यानी कि अंकुरित बीज। If so the seeds have sprouted, इसको बोलेंगे sprouted. If not, wash the seeds in water, drain the water and leave the from them aside for another day. अगर क्या होता है आपका स्प्राउटेड अगर नहीं आते हैं तो क्या करना है, हमें दोबारा से उसको पानी को गिराना है और फिर से क्या करना है, नया पानी भरना है उन्हीं सीड्स में और उसको एक दिन के लिए रख देना है दोबारा से।
Covered with a wet cloth then next day, और नेक्स्ट दिन के लिए छोड़ देना है। See if the seeds have sprouted, फिर देखते हैं कि अब इनमें क्या स्प्राउटेड हो पाया है या नहीं हो पाया है। ये आपको स्ट्रक्चर दिया हुआ है चना ग्राम का एंड it's sprouted, चना ग्राम है आपका, इसके क्या है स्प्राउटेड सीड्स है। After washing these sprouted seeds in, बाद में क्या करना है आपने, इन स्प्राउटेड सीड्स को क्या करना है, वॉश कर देना है पानी से। You can eat them, हम इसको क्या कर सकते हैं, खा भी सकते हैं। They can also be boiled, इनको बॉयल भी कर सकते हैं। Add some spices and get a tasty snacks to it, हम क्या कर सकते हैं इसको, इसमें स्पाइसेस डाल सकते हैं, मसालों को डाल सकते हैं और क्या कर सकते हैं, इससे एक टेस्टी स्नैक्स तैयार कर सकते हैं खाने के लिए। Do you know where honey comes from, क्या आप जानते हैं कि हमें हनी, हनी मतलब शहद कहाँ से मिलता है और how it is produce, और इसको कैसे तैयार किया जाता है। Have you seen a beehive where so many bees keep buzzing about, क्या आपने कभी मधुमक्खी का छत्ता देखा है जहाँ पे क्या होता है उसके आसपास बहुत सारी मधुमक्खी क्या कर रही होती है, भिन भिन कर रही होती हैं। Bees collect nectar sweet juices from flowers, bees क्या करती है, नेक्टर कलेक्ट करती है कहाँ से, फ्लावर से। नेक्टर क्या होता है आपका स्वीट जूस, किसका जूस, आपका फ्लावर का जूस को हम क्या बोलते हैं, फूलों का रस, फ्रॉम the flowers, flowers से इसको कलेक्ट कर लेती है, कन्वर्ट it, और क्या करती है इसको कन्वर्ट कर देती है किसमें, इनटू हनी में, and store it in their hive, और क्या कर लेती है इसको अपने हाइव में यानी कि छत्ते में क्या कर लेती है इसको स्टोर कर लेती है।
Flowers and their nectar may be available only for a part of the year. जो फ्लावर्स होते हैं एंड उनका जो नेक्टर होता है वो क्या होता है आपके कुछ ही समय के लिए हमारे पास अवेलेबल होते हैं। मतलब क्या होते हैं फ्लावर्स, क्या होते हैं हमेशा तो नहीं, नहीं लगते, कभी-कभी कुछ टाइम बाद क्या होते हैं फ्लावर्स लगते हैं। तो ऐसे क्या होता है उसका फ्लावर्स और नेक्टर क्या होता है कम समय के लिए हमारे पास उपलब्ध होता है। So bees store their nectar for their use all through the year. तो बीज क्या करती है इस नेक्टर को यूज करने के लिए पूरे साल के लिए उसको क्या कर लेती है, इकट्ठा कर लेती है। When we find such a beehive we collect the food store stored by the bees as honey. तो हम क्या करते हैं, हम बीहाइव में से जो बीज का फूड होता है यानी कि जो शहद इकट्ठा करती है उसका क्या कर लेते हैं, हम शहद के रूप में ले लेते हैं।
ये हमें पिक्चर दी हुई है बीहाइव की, ये आपका मधुमक्खी का छत्ता और ये क्या है आपका हनी शहद, जिसको क्या करती है वो फूड के रूप में स्टोर करती है। What do animal eat, animal क्या खाते हैं। Do you have cattle और pet that you take care of, क्या आपके पास कोई ऐसा पशु है या फिर गाय या फिर कोई भी पेट एनिमल जिसकी आप केयर करते हैं। अ डॉग, कैट, बफेलो और a goat. You will then surely be aware of the food that animal eat, आप हम जानते होंगे कि आपके जो पेट एनिमल्स है वो क्या खाते हैं। What about other animals, other animals क्या खाते हैं। Have you ever observed what a squirrel, pigeon, lizard और a small insect may be eating और एज their food.
क्या आपने कभी ऑब्जर्व किया है कि स्क्वायल जो क्या होती है, गिलहरी, पिजन क्या होता है, कबूतर, लिजार्ड क्या होती है आपकी छिपकली, और स्मॉल इंसेक्ट यानी कि छोटे कीट, वो क्या खाते हैं। Activity 6, several animals are listed in table 1.5. For such of them, the types of food they eat is also given. Table 1.5, animals and their foods. Name of the animals, food the animal eat. Buffalo, हमें क्या दिया हुआ है ना, कुछ एनिमल्स के नेम दिए हुए हैं और यहाँ पे दिया हुआ है कि फूड आइटम जो क्या करती है, एनिमल खाते हैं। बफेलो की बात हो रही है, बफेलो क्या खाती है, ग्रास खाती है। ग्रास क्या खा, ग्रास का मतलब क्या होता है, ग्रास मतलब होता है आपका घास। ऑयल केक, ऑयल केक का मतलब होता है आपका, जैसे कि हम क्या करते हैं, सीड से ऑयल निकालते हैं, जैसे कि मस्टर्ड सीड से क्या करते हैं, ऑयल निकालते हैं। उसके बाद जो मटेरियल बच जाता है, हमने उसमें ऑयल निकाल लिया, अब जो मटेरियल बचा उसको बोलते हैं ऑयल केक। हे, हे क्या होती है आपकी सूखी घास, ग्रेन्स, ठीक है। कैट, कैट क्या खाती है, कैट खाती है आपकी small animals, birds and milk. ऐसे हमें यहाँ पे कुछ नेम दिए हुए हैं, rat animal, rat, lion, tiger, spider, house lizard. हमें लिखना है कि ये सब क्या खाते हैं। Activity 7, have a look again at table 1.5। हमें 1.5 टेबल को फिर से देखना है and group the animals entered here as follows. और क्या करना है, हमें ग्रुप बनाना है एनिमल्स का, किस तरीके से। Place animal which eats only plants, plant products in group 1। हमें ग्रुप 1 बनाना है, उसमें लिखना है कौन से एनिमल जो क्या खाते हैं, सिर्फ प्लांट्स को खाते हैं। These are called herbivorous. इनको क्या बोलते हैं हम, हर्बीवोरस। हर्बीवोरस क्या होते हैं, ऐसे एनिमल जो क्या करते हैं, सिर्फ प्लांट्स को खाते हैं। They are some animals which eat other animals. Place this in group 2। हमें क्या करना है, एक ग्रुप 2 बनाना है, उसमें ऐसे एनिमल्स के नेम लिखने हैं जो क्या करते हैं, अदर एनिमल्स को खाते हैं, यानी कि दूसरे एनिमल को खाते हैं। These animals are called carnivorous. इन्हें क्या बोलते हैं हम, जो दूसरे एनिमल को खाते हैं उनको बोलते हैं हम carnivorous. Do you find some animals which eat both plants and animal? क्या आपको कुछ ऐसे एनिमल्स मिले जो क्या करते हैं, आपके प्लांट भी खाते हैं और अदर एनिमल्स को भी खाते हैं। Place them in group 3। इनको क्या करना है, हमें ग्रुप 3 में इनको प्लेस कर देना है। These are called omnivorous. इनको क्या बोलते हैं हम, ऑमनिवोरस बोलते हैं। Prepare a table as in table 1.6। हमें क्या करनी है, टेबल बनानी है 1.6 की तरह। And enter these separately in the 3 columns as shown. और क्या करना है, इनके आपने नाम लिखना है, जैसे कि यहाँ पे हर्बीवोरस, इनके लिखने हैं कौन कौन से होते हैं, यहाँ से आपने छांट के इधर लिखने हैं कार्निवोरस और omnivorous. Paheli wants to know where you will be place human beings while filling table 1.6। Paheli जानना चाहती है कि हम ह्यूमन बींग्स को इस टेबल में कहां पर रखेंगे। तो ह्यूमन क्या होते हैं, ह्यूमन भी आपके ऑमनिवोरस होते हैं।
We know that there are many amongst us who do not get sufficient food. हम जानते हैं कि हम हम में से बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें क्या होता है, आपका पर्याप्त मात्रा में भोजन नहीं मिलता है। We need to find ways by which more food can be produce in the country. तो हमें कुछ ऐसे तरीकों को ढूँढने की आवश्यकता है जिससे क्या होता है, हम फूड को क्या कर सकें, प्रोड्यूस कर सकें ज़्यादा मात्रा में। That will not be enough, सिर्फ यही हमारे लिए पर्याप्त नहीं होगा। We will need to find way to ensure that find food to made easily available to each one of us. हमें यह भी देखना है कि हम में से सभी को आसानी से क्या हो, ये फूड क्या हो, उपलब्ध हो। ये नहीं हो कि हमने प्रोड्यूस तो कर लिया इसको, बट क्या हो, हम में से किसी को ये मिल ही ना रहा हो। अब चैप्टर के कीवर्ड्स देखते हैं। इंग्रेडिएंट्स, इंग्रेडिएंट क्या होते हैं आपके? इंग्रेडिएंट मतलब सामग्री जिससे क्या करते हैं हम डिश को तैयार करते हैं, यानी कि ऐसी सामग्री जिसके द्वारा हम क्या करें, डिश को प्रिपेयर करें। ये क्या होता है? इडेबल। इडेबल मतलब ईटेबल पार्ट्स, जैसे कि एनिमल्स और प्लांट्स के कौन से पार्ट को हम खाते हैं। नेक्टर क्या होता है आपका? स्वीट जूस। स्प्राउटेड सीड्स, जिसको हमने क्या किया था, अंकुरित किया था चना और मूंग के दाल को। हार्बीवोर क्या होते हैं? ऐसे एनिमल जो क्या करते हैं, किसको खाते हैं? प्लांट्स को। कार्निवोर क्या होते हैं? कार्निवोर वो होते हैं जो क्या करते हैं, अदर एनिमल्स को खाते हैं। ऑमनीवोर क्या होते हैं? ऑमनीवोर होते हैं जो क्या करते हैं, एनिमल्स को भी खाते हैं और प्लांट्स को भी खाते हैं। इसी के साथ आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है।